नमस्कार मैं विश्णु सर्मा आप सभी का आपके ये अपने चैनल विश्णु एटीपी में हार्दिक स्वात करता हूं और आज एक स्मॉल स्टोरी लेकर है बहुत ही सौड़ स्टोरी है जहां पे आपको बहुत ही अच्छी मोरल मिलने वाले है जैसे कि हमेसे मिलती है श्ट टर्न इंटू अलायन ठीक है तो इसका मतलब क्या होगा इसका मतलब होगा कि चूहा सेर में बदल गया टर्न याने बदल गया ठीक है इंटू याने में अलायन याने एक सेर में चूहा सेर में बदल गया वही ऐसे क्यों बदल गया क्या हुआ कैसे हुआ जानते हैं अभी क् being chased by a cat, एक सेज यानि क्या होता है, हम बोलते हैं साधू संत उसे सेज खा जाता है, तो एक दिन एक साधू, सा यानि देखा, सी का पास्टें सा, ठीक है, सी सा सीन होता है ना, देखा, एक चुहे को, being chased, being chased by a cat, यानि, being chased यानि, क्या किया जा रहा था, being chased मतलब पीछा किया जा रहा था, किसका, किसे by a cat, by यानि द्वारा a cat, यानि एक बिल्ली के द्वारा क्या किया जा रहा था, एक चुहे का पीछा किया जा रहा था, यानि सीरी सी बात है, चुहे को बिल्ली क्या कर रहा था, दोडा रहा था, वही वह आप सभी को पता है, बि नेचुरल का मतलब क्या होता है जिसे हम बोलते हैं अलोकिक क्या बोलते हैं अलोकिक अब यहां से थोड़ा सा जूम कर देता हूं यहां ठीक है सुपर नेचुरल पावर ठीक है याने होता है अलोकिक सकती क्या सकती अलोकिक सकती सकतियां पावर सकतियों से मेड ही मेड याने बना दिआ हिम याने उसे किसे चुहे को, a cat, एक बिल्ली याने कि अपने अलोकिक सक्तियों से, दिव्य सक्तियों से चुहे को क्या बना दिया? एक बिल्ली बना दिया to save his life, तुसे याने बचाने के लिए, ठीक है? फिर क्या हुआ देखा चुछा को बिल्ली बना दिया कि अब तुम्हारा पीछा बिल्ली नहीं करेंगे कि फिर क्या हुआ देखे एक दिन a dog was chasing this cat एक कुटा was आपर की साथ ng form past continuous test वाच चेसिंग तो चेसिंग कहना तो पीछा करना तो पीछा कर रहा था एक कुटा पीछा कर रहा था डिश केट याने उस बिल्ली की अब भाई पहले चुहा था तो बिल्ली पीछा कर रही थी अब उसे बिल्ली बना दिया कि चलो भई अब तो इसे खत्रा नहीं है तो आप क्या कर रहा था कुत्ता उसका पीछा कर रहा था फिर क्या हुआ So इसलिए the sage सादू नहीं क्या किया देखे Turn him into a dog Turn याने बदल दिया him याने उसे into याने a dog याने कुत्ते में अब उसे कुत्ते में बदल दिया कि चलो भई बिल्ली का पीछा कुत्ता करता है तो कुत्ता ही बना दिया तो फिर कुत्ता धोड़ी पीछे करने वाला तो कुत्ता बना दिया फिर क्या हुआ Another day याने अन्य दिन और किसी दिन से another बोलते है दूसरे दिन और किसी दिन The dog was attacked by a lion अब आप समझ गए The dog, कुत्ता was attacked याने उस पर क्या किया गया था हमला किया गया वाज अटेक्ड हमला किया गया by याने द्वारा एक सेर के द्वारा अब कुत्ता बना दिया तो एक दिन क्या हुआ एक सेर के द्वारा उस पर हमला किया गया सेर ने उस पर हमला कर दिया The sage turned him into a lion देखें बहुत छोटी है लेकिन बहुत इंटरेशनी शोरी अब देखिए सेर ने क्या किया सादू ने क्या किया turned बदल दिया इस उसे इन ट्री अने में अला एक सेर में बदल दिया बोले अब तो फाइनली अब हो गया सब चीज खतम हो गया अब कोई problem वाली बात नहीं आप कोई इसका पीछा नहीं करेगा अब फिर क्या हुआ अब सेर बन गया बहुत बोला मैं तो सेर हूं अब चुहा से और सेयर बनने आपको लेकिन क्या होता है देखिए दए Vienna जानते थे कर नो न्यो नो जानना ठीक है और निउ इसे भी new पढ़ेंगे, k silent होता है, no में भी k silent होता है, केवल इसे new पढ़ेंगे, new, k silent होता है, who new, जो जानते थे, ठीक है, no याने जानना, new याने जानते थे, पास्टन, गाउवाले जो जानते थे, the lion's secret, याने सेर का, यहाँ पॉश्णफी काकी के, सेर का, secret, secret याने होता, उसका जो राज, है न, उसका जो राज है, उसे जानते थे, गाउवाले जो जानते थे, used to laugh at him, used to, used to, याने किया करते थे, भई कोई चीज हम पहले किया करते थे, तो हम used to का use करते है, I used to play cricket, मैं cricket खेला करता था, I used to sing a song मैं गाना गाया करता था कुछ चीच किया करते थे उसके लिए हम used to का use करते हैं तो जो गाओंवाले जानते थे उसका राज को कि भई ये तो चूहा है वो क्या किया करते थे used to laugh हसा करते थे यानि उस पर हसा करते थे कि देखो ये तो क्या हसा करते थे देखे He was just a silly mouse यह ठीक है He was याने वह था क्या था Just शिर्फ a silly mouse एक silly यह न होता है मूर्ख क्या होता है एक मूर्ख चुहा है एक बेवकूफ चुहा है Pretending to be a lion Pretending यान होता है दिखावा करना उसे pretending बोलते है तो वो क्या कर रहा है दिखावा कर रहा है या नाटक कर रहा है To be a lion To be याने बनने की एक सेर बनने की भही सीधी बात अब समझ आगे तो गाउवाले उस पर हसा करते हैं जानते थे कि यह तो भही पहले चुहा था और इसे सेर बना दिएक है वो लोग उस पर हसा करते थे और बोलते थे कि यह तो केवल एक मूर्ख चुहा था जो अब सेर बनने का क्या कर रहा है दिखावा कर रहा है नाटक कर रहा है ऐसे बोल रहा है फिर क्या हुआ दा लायन थोट सेर ने सोचा थिंक याने सोच ना थोट याने सोचा सेर ने सोचा ही कुट नेवर स्टॉप ही याने वह कुट नेवर स्टॉप कुट याने सकना क्या सकना कभी रुक नहीं सकते वह कभी नहीं रुक सकता क्या नहीं रुक सकता the jokes, यानि जो jokes है जो उसके उपर जो मजाक होते हैं ठीक है, वो कभी नहीं रुख सकते until, यानि जब तक until, यानि जब तक and unless, until and unless का मतलब क्या होता है, पूरा मतलब जब तक की, तो उसे हम until and unless बोलेंगे, जब तक की he killed the sage वह साधू को मार दे, यानि भई, ये जो मजाक है, तब तक के नहीं रुखेगा, जब तक की मैं साधू को मार न दूँ तभी ये लोग बोलेंगे की हाँ भई, ये असली सेर है, नहीं तो ये लोग मजाक उड़ाते ही रहेंगे, ठीक है, ऐसे सोचा, देखिए सो, इसलिए he went to kill the sage देखिए, अब क्या हो रहा है, he went, वह गया go यानि जाना, went यानि गया वह गया to kill, यानि मारने के लिए साधू को, अब वो साधू को ही मारने के लिए चला गया, बोला भी या सब मजाक उड़ाते हैं, रुको इसको ही मार देता हूं, but लेकिन, when the sage saw, जब the sage, यानि साधू ने, साधू ने, जब साधू ने देखा, that key जब साधू ने देखा, key the lion was ready to attack, सेर था ready, यानि तयार to attack यानि हमला के लिए, सेर हमला करने के लिए, तयार था, साधू ने कहा, he said, उसने कहा go back to your original self, go back, go back, क्याने, हो जाओ, वापस हो जाओ, या वापस चले आओ, क्या चले आओ, to your, to your, यानि तुम्हारी, original self, original self का हो, हिंदी मतलब क्या होता है, हिंदी मतलब मूल स्वरूप, मूल स्वरूप सबसे पहले, वो एक चूहा था, तो भई, आप अपने पुराने स्वरूप में चले जाओ, पुराने रूप में वापस हो जाओ, ऐसा उन्होंने कह दिया, अपने जो सक्ति था, उनके पास, अलोकिक सक्तिया, तो उससे फिर वो क्या हो गया, फिर से, सेर से चुहा बन गया, यू आर अन्ग्रेटफुल, एंड डोंट डिजर्व, टू बी अलायन, यू आर, तुम हो, अन्ग्रेटफुल, अन्ग्रेटफुल का मतलब होता है, जिसे हम बोलते हैं, एहसान फरामोस, कृतअगन हिंदी में, तो तुम एहसान फरामोस हो, और, डोंट डिजर्व, डोंट याने नहीं करते हो, डिजर्व याने, जिसे हम बोलते हैं, कि योग्य, ठीक है, तुम डिजर्व नहीं करते हो, तुम इस चीज के योग्य नहीं हो, तु बी अलायन, एक सेर बनना, एक सेर बनना तुम डिजर्व नहीं करते हो, तुम इसके लायक नहीं हो, तुम एक एहसान फरामोस हो, मैंने भई तुम्हारी ज्यान बचाने के लिए चुए से तुम्हें बिल्ली बना दिया, बिल्ली से तुम्हें कुत्ता बना दिया, कुत्ते से बचाने के लिए, कुत्ते तुम एहसान फरामोश हो इसलिए उन्होंने फिर से उसे चुहा बना दिया तो देखे फिर क्या होता है and so इसलिए the silly lion turned back into a lion the silly lion याने मूर्क शेर turned back याने वापस बदल गया turn याने मूर्णा भी होता बदलना भी होता है फिर से वापस बदल गया into याने में a mouse एक चुहे में वो जो सेड था मूर्क सेड था फिर से चुहे में बदल गया तो इससे में moral क्या मिलती है शिक्षा क्या मिलती है ungrateful people याने एहशान फरामोश लोग पृतग्न लोग can never be happy याने कभी नहीं हो सकते एहशान फरामोश लोग कभी भी प्रशन नहीं हो सकते kभी भी खुश नहीं हो सकते तो यहां पे आप देख सकते हूँ यही सादू, यही सेज है, उन्होंने इसकी सहायता की, लेकिन उसने क्या किया, एहशान फरामोशी की, और उसी सादू को मारने के लिए चला गया, इसलिए कहते हैं ना, जो जिस हालत में है, कोसिस कीजिए, उसे उस हालत में रहने दीजिए, हाँ, यहाँ पर कहने का यह है प्रकृति pra שची ने भगावात आशे जो ए рук चुता की तो फेंडर पिशा बी नहीं लिए देंगे करना चाहिए टो प्रूड लाउयक करेंगे जहिर करेंगे आप सबसुनात धन्योंद की चूब रहे screenshot इसका facebook page में इसके अलावा community में आपको दे दूँगा, हो सके तो वीडियो के last में भी इसे provide कर दूँगा, एक बार आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद